गरीब धन जननी धन भूमि धन, धन नगरी धन देश, धन करणी धन कुल धन, जहां साधु प्रवेश। जगत गुरु तत्वदर्शी Sant Rampal Ji Maharaj के चौहत्तरवें अवतरण दिवस के अवसर पर दिनांक 6, 7, 8 सितंबर 2024 को नेपाल सहित भारत के सभी सतलोक आश्रमों में तीन दिवसीय महासमागम का आयोजन किया जा रहा है। इस पवित्र अवसर पर तीन दिवसीय अखंड पाठ, विशाल भंडारा, विशाल सत्संग समारोह जैसे कई भव्य कार्यक्रम भी होंगे, जिसमें आप सभी नगर व ग्राम निवासियों को इस विशाल अद्वितीय भंडारे में सादर आमंत्रित किया जाता है। आयोजन स्थल का पता है सतलोक आश्रम, धनाना धाम, सोनीपत, हरियाणा। इस कार्यक्रम का सीधा प्रसारण सुबह सवा नौ बजे से दोपहर सवा बारह बजे तक Sant Rampal Ji Maharaj यूट्यूब चैनल और spiritual leader Sant Rampal ji Maharaj Facebook page पर भी देख सकते हैं।
पवित्र श्रीमद् Bhagavad Gita, पवित्र चारों वेद, पवित्र कुरान शरीफ, पवित्र बाइबल, पवित्र गुरु ग्रंथ साहिब, पवित्र कबीर साहिब की वाणी में छुपे हुए गूढ़ रहस्य अर्थात तत्व को जानने के लिए कृपया अवश्य सुनिए जगत गुरु तत्वदर्शी Sant Rampal Ji Maharaj के मंगल प्रवचन।
Satlok के अंदर आपको मनुष्य शरीर मिलेगा। वहाँ तीन पोर्शन है Satlok के। जैसे अपनी कैपिटल है, राजधानी है दिल्ली, और दिल्ली एक स्टेट भी है। तो दिल्ली का जो बाह्य दिल्ली है, ग्रामीण क्षेत्र है जो, वो तो समझो बाहर की दिल्ली, फिर बीच का बाजार आ गया, और फिर प्रधानमंत्री यानी अपना सेक्रेटरिएट जो राजधानी स्थल है। ऐसे ही वहाँ का विभाजन है। तो बाह्य जो क्षेत्र है कति बाहर के साइड का Satlok का, उसमें बाग बगीचे, फल, झरने, नदियां बह रही है। उसके नेक्स्ट जो सेकंड पोर्शन है उसके अंदर पूरे आपके बहुत सुंदर सुंदर महल बने हुए जो खाली पड़े हैं, जहाँ से आप आए हो छोड़कर। एक एक परिवार का पूरा द्वीप है। जैसे आप किसी भी अधिकारी, कर्मचारी या पैसे वाले सेठ के मकान को देखोगे, वो क्या बनाता है, बड़ी कोठी हो, एक अच्छा आगे आंगन हो, लान जिसे बोलते हैं, और उसके अंदर फल फ्रूटों के पौधे पाधे लगे हों, बगीची बनी हो, झरना लगा रखा हो, तालाब हो, इस तरह की हम सुविधा खोजते हैं।
और हम पिकनिक मनाने जाते हैं, पहाड़ घूम देखने आ जाते हैं, बड़े बड़े सुंदर स्थान झरने देखने जाते हैं। ये हमारा स्वभाव वहाँ से बना हुआ है। और यहाँ तो हम जाते हैं, वहाँ जेब कटवा कर आ जाते हैं, दस हजार रुपये ले गए कुल्लू और मनाली मई जून जुलाई में, और अपने पैसे खर्चो, वह कुछ दिनों के लिए इधर उधर सैर सपाटे करो और पैसे बर्बाद करके वापस आ जाओ। यहाँ का तो ये सुख है। और Satlok में जाने के बाद वो कभी अभाव नहीं, कोई खर्च नहीं और किसी किस्म का कोई वहाँ दुख नहीं। तो अब हम कोई मरना नहीं चाहते और ये परिवार बना रहो, हम मरा नाम न कति जरूरत नहीं, चाहे दुखी और भी हो जावा, हम यहाँ से नहीं जा सकते, जरूरत ही नहीं हमने जाने की फिर। लेकिन यह मृत्यु खतरनाक हमारे लिए और वृद्ध अवस्था, और ये सारा वहाँ होगा और वहाँ फिर दुख नहीं, कोई काम नहीं, अपना बहुत ही सुविधा है आपको। वहाँ भी आपको परमात्मा की याद बनी रहती है, परमात्मा की जो सिमरन वहाँ भी आपने करना होता है, उस सिमरन का इतना आनंद आता है। कई व्यक्ति सोचते हैं फिर वहाँ करें क्या, वहाँ परमात्मा की याद, वहाँ बहुत सब सुविधाएं हैं जो यहाँ वर्णन नहीं कर सकते। वहाँ आपको पता भी नहीं चलता कितना समय बीत जाता है और आप सदा सुखी रहते हो। कोई राग द्वेष नहीं, कोई ऐसी चीज का अभाव नहीं जिससे राग द्वेष बने, कोई ऊंचा बड़ा नहीं, छोटा बड़ा नहीं, वहां पर सबको एक जैसी सुविधा है। तो ये Satlok के अंदर सभी सुविधाएं हैं और वहाँ पूर्ण मोक्ष है वो प्राणी, कोई प्रतिबंध नहीं, क्योंकि जितने भी यहाँ कानून बनाए जाते हैं निकम्मे आदमियों के लिए बनते हैं। जो नागरिक अच्छे होते हैं वो तो वैसे ही अपना सद्भावना से रहते हैं, वो कोई अपराध करते नहीं। तो वहाँ सभी ना, सभी नागरिक सही हैं, उनका कोई द्वेष नहीं, राग नहीं, क्योंकि यहाँ से वही प्राणी जाएगा जिसका नेचर सुधर जाएगा और भक्ति धन हो जाएगा। तो यहाँ आपका व्यवहार और स्वभाव सुधारने के लिए प्रैक्टिकल कराया जाता है। तो आप यहाँ आते हो सत्संग में, आप यहाँ आकर के एक तो ज्ञान सुनते हो, ज्ञान सुनो, फिर ज्ञान के ऊपर उसके अमल करो कि जो वचन कहे जाते हैं ये किसी डूम बाट के गीत नहीं, ये परमात्मा का दिया हुआ मार्ग है, परमात्मा के दिए हुए वचन है, ज्ञान है। और आप यहाँ आए किस उद्देश्य से हो इतनी दूर? आप ज्ञान सुन के उस पर प्रैक्टिकल करें, उसको अपने उसको अंजाम में लाए, उसके ऊपर उस गाइडलाइन पर चलें। अब जैसे यहाँ आते हो आप, यहीं से अपने आप को सुधारना शुरू करो। जैसे सभ्य लोग होते हैं, बस में बैठे हैं और कोई देखा कोई वृद्ध है उसको कहते हैं अपने साथ एडजस्ट कर लेते हैं, आओ आप बैठ जाओ। और कुछ ऐसे नेक होते हैं अपनी सीट छोड़ देते हैं, आओ जी आप बैठ जाओ। तो पिछले पुण्यकर्मी प्राणी है वो ऐसे स्वभाव जिनका बना हुआ है। अरे किन्हों का क्यों खड़ा रहे, तो वो कैसा व्यक्ति है। तो ऐसे ही आपने ये एडजस्टमेंट, ये प्रैक्टिकल यहाँ करना है। किसी चीज़ की कोई अभाव हो भी जाए तो उसमें ज़्यादा व्याकुल नहीं हो, अपने आप को एडजस्ट करना सीखे, एक दूसरे को अपने साथ सेट करके अपना टाइम ऐसा बढ़िया बितावा, तीन चार दिन यहाँ रहो इतने। तो इस, इसी प्रकार हम यहाँ उन्हीं को वहाँ जाएगा जिसका स्वभाव भी बदलेगा और आपका अंदर अभिमान कम हो जाएगा। अभिमानी प्राणी वहाँ नहीं जा सकता। तो यहाँ से आपको बिल्कुल सुधार के और भक्ति से परिपूर्ण करके तो वहाँ भेजा जाएगा। तो वो व्यक्ति फिर वहाँ जाकर एक सभ्य समाज बन जाएगा। वहाँ विकार होते ही नहीं, क्योंकि वो शरीर ऐसा नहीं है, वहाँ विकार नहीं। तो कहने का भाव ये है कि वहाँ जाकर के हमने वो सब सुख प्राप्त होंगे। अब प्रसंग चला है कि परमात्मा की भक्ति किस लिए करें, ना करने से क्या हानि है, करने से क्या लाभ है। तो क्या बताते हैं कि नर से तीतु पशुआ कीजे गद्दा बैल बनाई, ये छप्पन भोग कहाँ मन बोरे, कहीं कुरड़ी चढ़ने जाई। अब क्या बताते हैं कि जो ये भक्ति नहीं करते और करते हैं तो शास्त्र अनुकूल नहीं करते, पूर्ण परमात्मा की भक्ति शास्त्र अनुकूल नहीं करते, परम संत की खोज नहीं करते, और वो भक्ति करके भी जीवन व्यर्थ कर रहे हैं। क्या बताते हैं कि सुखदेव ने चौरासी भुगती बना पजावे खरवो, तेरी क्या बुनियाद पराणी तू पेंडा पंथ पकड़वो। सुखदेव एक ऋषि हुए हैं और उनके अंदर पूर्व जन्म के एक ऐसी पिछले संस्कार थे कि बचपन से उसमें एक सिद्धि थी आकाश में उड़ जाने की। आकाश में उड़ जाने की सिद्धि थी। पुण्यात्मा, आज कोई व्यक्ति इस संसार में ऐसा हो कि आकाश में उड़ जा, सारा विश्व उसके साथ हो, उसके साथ हो जाए, उसको भगवान मान के पूजने लग जाए। क्योंकि हम अध्यात्म मार्ग से इतनी दूर हैं, अध्यात्म ज्ञान से हम बहुत दूर हैं। और परमात्मा क्या बताते हैं कबीर जी कि सुखदेव ऋषि आकाश मार्ग से स्वर्ग चला जाता था और उसने गुरु धारण नहीं कर रखा था। तो सबसे पहले सत्संग में ज्ञान दिया जाता है कि भक्ति की आवश्यकता क्यों पड़ी है, फिर भक्ति के लिए किन किन वस्तुओं की आवश्यकता है, तो सबसे पहले गुरु होना चाहिए। सुखदेव ऋषि जी का गुरु नहीं था और पिछले जन्म की उसकी भक्ति से बैटरी चार्ज थी। अब जैसे किसी के घर इन्वर्टर होता है, इन्वर्टर की बैटरी फुल हो रही हो चुकी हो और चार्जर हटा दिया जाए तो फिर भी काम करती है, बल्ब भी जलते हैं, पंखे भी चलते हैं, वो अपना काम कर रही है। लेकिन चार्जर ना लगने से वो फिर एकदम डाउन हो जाएंगी बैटरी उसकी और सब सुविधाएं खत्म हो जाएंगी। तो ऐसे पूर्व जन्म की जिनकी बैटरी चार्ज है, आज कोई प्रधानमंत्री बन गया, कोई राष्ट्रपति, कोई अन्य पोस्ट प्राप्त है या कोई अन्य फैक्ट्री मालिक है, तो वो पिछली बैटरी चार्ज है, इन्वर्टर काम कर रहा है, लेकिन उन्हें चार्जर नहीं लगा रखा, फिर वो एकदम फ्यूज होंगे तो एकदम उनके जो सब सुविधाएं बंद हो जाएंगी। जैसे आप देखते हो, ओए होए पुण्यात्मा, एक आधा ऐसा उदाहरण है, कलेजा फटने को हो जाता है। अब हम क्या चाहते हैं, मंत्री बने, प्रधानमंत्री बन जाए, सुखी हो जाएंगे। एक पोलैंड देश का पूरा मंत्रिमंडल, पूरा कैबिनेट, जिसमें मंत्री भी, मुख्य प्रधानमंत्री भी और एमपी भी, देखो उनकी साथ बोल दी। एक विमान में बैठ के किसी का शोक व्यक्त करना चाहते मुंह काने, और वो विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया। कहते हैं पचानवे सदस्य थे उसके अंदर, जहाज के अंदर, पचानवे के पचानवे मर गए। और उनकी कितनी आशाएं थी, कितनी उच्च पोस्ट थी उनके पास, और क्या लेकर गए इस गंदे संसार ते। तो पुण्यात्मा, इन बातों को आधार बनाना पड़ेगा अपने। तो उनकी बैटरी वह खत्म हो चुकी थी, वह जब डिस्चार्ज हुई सारी सुविधाएं खत्म और मिट्टी में ये भूत बने अंडेंगे वहां पर। एक दिन एक व्यक्ति बता रहा था वैसे भी, और एक दिन समाचार पत्र में पढ़ा था हमने, चार पाँच छः वर्ष पहले की बात है। एक बहुत बड़ा राजनेता था, उसके साथ चार पांच कुछ घर के, एक दो घर का सदस्य था, चार पांच उसके चेले चपटे। वो उसका हेलीकॉप्टर जो है एक्सीडेंट हो गया, मर गए सारे। अब वो उस गांव में जहां हेलीकॉप्टर गिरा था, भूत बनकर वहां धक्के खा रहे हैं और गांव वालों को दुखी कर रहे हैं। वो कहते हैं हमारा यहाँ प्लेटफार्म बनाओ, कोठी बनाओ, हमारी यहाँ रहा करेंगे। कोई ये भूत बात सेवड़ा सेवड़ा बुलाया, उनने पूछा था सीकरी, तो उस, तब उन्होंने उसको बताया कि हमारा यहाँ वो बनाओ कोठी, हम रहा करेंगे। <laughs> उनकी फिर वो एक चबूतरा सा बना के वो चार चार ईंट ला के सारे की न्यारी न्यारी कोठी बना रखी है जितने। अब वहाँ कोठी बनाए बैठे हुए। तो परमात्मा कहते हैं जो काम नहीं करा, जो करना था इस मनुष्य जीवन से वो किया नहीं, बकवादों में यह मूल धन नष्ट कर, नष्ट कर दिया। वह बैटरी होगी, डिस्चार्ज चार्जर था नहीं, एकदम सब सुविधाएं कहाँ गई वह प्रभुता, कहाँ गए वो धन। अब सिर पर चाट लो उस हेलीकॉप्टर ने, वो ले डूबा उसको। तो यहाँ परमात्मा हमें याद दिलाते हैं कि सुखदेव ने चौरासी भुगती बण्या पजावे खरवो, तेरी क्या बुनियाद पराणी तू पेंडा पंथ पकड़वो। अब सुखदेव ऋषि की बैटरी चार्ज थी पिछले जन्म की, और उस बैटरी चार्ज से वो पहुंच जाता था वहां स्वर्ग के अंदर, ऊपर के लोकों में। तो वहां के जो कॉमन स्वर्ग है, ये स्वर्ग क्या है, ये रेस्टोरेंट है। एक तो प्राइवेट रेस्टोरेंट होते हैं, उनमें तो कोई डट जा जाके पैसे वाला। एक सरकारी होते हैं, उनमें सरकारी अधिकारी ही रुक सकते हैं। ये पहुंच गया एक दिन, ये जाता था कॉमन स्वर्ग, इंद्र वाले स्वर्ग में। फिर ये पहुंच गया भगवान विष्णु जी के लोक में। प्रत्येक इन भगवानों के लोकों में इसी तरह रेस्टोरेंट बने हुए हैं और ये भी अपना काम ऐसे ही चला रहे हैं। उनका ये टैक्स लगाते हैं जो यहाँ से पुण्यकर्मी प्राणी जाते हैं, जैसे एक होटल वाला चार्ज, चार्ज रख देता है, उसका महीने का या जैसा भी घंटों का हिसाब से वो खर्चा लेता है। सुखदेव ऋषि जब पहुंचे स्वर्ग में, वहां के होटल में, विष्णु जी वाले बड़े होटल में, तो वहां एक रूल बना रखा उन्होंने कि जो गुरु यानी जिसने गुरु धारण कर रखा हो वही व्यक्ति यहाँ आ सकता है, इसमें सटे पा सकता है। अब सुखदेव ऋषि का कोई गुरु नहीं था, बैटरी चार्ज पिछले जन्म के पुण्यकर्मों के कारण वो आकाश में फिर रहा था। तो वहां के जो पहरेदार थे सेवादार थे उस होटल के, उन्होंने मना कर दिया कि गुरु ऋषि जी आपका कोई गुरु है नहीं और आपको इसमें एंट्री नहीं हो सकती आपकी। वो अड़ गया उनके साथ साथ कि तुम पहले व्यक्ति देखे हो हमने, मैं तो ऐसे जाता हूँ, वहाँ भी जाता था, इंद्र के लोक में जाता था। उन्होंने कहा जी वहाँ जाते होगे पर यहाँ नहीं जा सकते आप, ये भगवान विष्णु का आदेश है। उसने कहा कि मेरे को विष्णु जी से मिलाओ। वो तो अंडी पाक रहा था, हल्दी की गांठ से पंसारी बन गया। अब उन पहरेदारों ने जाके बता दिया कि भगवान ऐसे ऐसे एक सुखदेव नाम के ऋषि हैं, उनका कोई गुरु है नहीं और उन्होंने हट कर रखा है अंदर प्रवेश करने की, करने की, करने की जिद लगा रखी है, आपका क्या आदेश है? और उसने ये कहा कि मुझे भगवान विष्णु से मिलाओ। भगवान विष्णु आए बाहर। अब ऋषि ने तो ये सोचा था, सुखदेव जी ने, कि मुझे देखकर जैसे इंद्र दौड़ा आता था ऐसे सीने से लगाएगा कि वाह बड़ी भक्ति कर रखे यहाँ पहुंच गए। लेकिन मर्यादा बहुत बड़ी चीज होती है भक्ति मार्ग में। तो विष्णु जी ने उनको सीधे मुंह बात नहीं की और कहा यहाँ कैसे आए ऋषि जी? पुण्यात्माओं, जो व्यक्ति किसी के पास कोई उद्देश्य लेकर जाता है और वो ये सोच कर जाए कि मुझे बहुत सत्कार मिलेगा और जाते उसको सीधे मुंह बात ना की जाए तो वो समझ जाता है कि बात बिगड़ गई। फिर आध आधी तो उसकी भांग वहीं उतर गई जब भगवान ने नो पूछा तू यहाँ किस लिए आया? तब उसने कहा जी मैं उस दिन यहाँ व्यतीत करना चाहता हूँ आपके रेस्टोरेंट में, इस स्वर्ग में। तो विष्णु जी को पता तो था ही, फिर उन पार्षदों से पूछा सेवादारों भाई तुमने क्यों नहीं एंट्री होने दी ऋषि जी की? तो सेवादारों ने बताया जी इनका गुरु नहीं है। तब भगवान ने कहा सुखदेव आप जा सकते हैं, बगैर गुरु वाले व्यक्ति को हम इसमें प्रवेश नहीं होने देते, आप जाइए। अब ऋषि जी ने कहा कि भगवान इस पृथ्वी के ऊपर मेरे समान कोई ऐसा है नहीं, मेरे जैसा कोई सिद्धि युक्त, मैं किसको गुरु बनाऊं? तो भगवान श्री विष्णु जी ने कहा कि सुखदेव ये भी तेरी भूल है, ये तेरा अभिमान बोल रहा है, तेरा अज्ञान बोल रहा है। आप जाइए राजा जनक से उपदेश लीजिए। राजा जनक कौन? जो सीता, सीता जी के पिता थे। अब वो देखो, इन कई कहते हैं कि गुरु जो है ब्रह्मचारी होना चाहिए।
तो वो भी उनकी भूल है उन व्यक्तियों की। अपने आत्माओं परमात्मा के विधान से अपरिचित व्यक्ति इस तरह की अटकलबाजी करता रहता है। तो इन सब प्रमाणों से हमें सिद्ध होगा कि गुरु कैसा होना चाहिए, शिष्य के क्या लक्षण होने चाहिए, कैसे उसमें गुण होने चाहिए और गुरु जी के अंदर कैसे लक्षण होने चाहिए। अब सुखदेव ऋषि बाल ब्रह्मचारी और साधु संत ऋषि और राजा जनक गृहस्थी, उसने ब्याह करवा रखे गणे क्योंकि राजा था। अब वहां तो वो बोल नहीं सका भगवान विष्णु के सामने, तो वापस आ गया। वापस आया तो वहां ऋषि और अन्य ऋषियों के पास जैसे पहले खूब छाती खोल कर जाया करता था, उधर न्यू जावा मुंह लटकाए। उन्होंने पूछा, ऋषि जी आपको क्या ऐसी क्या घटना घट गई, बहुत दुखी से नजर आते हो। तो उसने सारी कहानी बता दी कि मैं विष्णु जी के लोक में गया था और भगवान ने मुझे वहां रहने नहीं दिया। तो उन्होंने अन्य ऋषि देवों ने पूछा कि ऐसी बात नहीं हो सकती, भगवान विष्णु तो बहुत प्यार करते हैं, बहुत अच्छे भगवान हैं, कोई बात और गड़बड़ी पावेगी, कुछ और गलती कर रखी होगी आपने। तब उसने बताया कि मैंने गुरु धारण नहीं कर रखा और भगवान ने यह कंडीशन रख रखी है कि जिसका गुरु होगा वही स्वर्ग में रह सकता है, विष्णु जी के स्वर्ग में। तब अन्य जितने भी देव ऋषि थे उन्होंने कहा, ऋषि जी आप तो बहुत भारी भूल किए बैठे हो, हमने तो ये सोचा था आपने कोई गुरु बना रखा होगा, आपने बहुत भारी गलती कर रखी है, बिना गुरु के फिर रहे हो, आपने जीवन नाश कर दिया। अब वहां उसने फिर बताया कि भगवान ने मेरे सामने एक समस्या और पैदा कर दी। क्या पैदा कर दी? कि कहा है कि राजा जनक से नाम लो, तो वो क्या कहता है कि राजा जनक गृहस्थी भाई और कैसे शीश नवाऊं जाई। वो एक गृहस्थी में बाल ब्रह्मचारी और कैसे नमस्कार करूंगा मैं उसको, मेरी इज्जत का नाश हो जाएगा। अब ये मान बढ़ाई और इज्जत यह भी भक्ति का एक दुश्मन है। परमात्मा कहते हैं राज तजना सहज है और सहज त्रिया का ने, मान बढ़ाई ईर्षा ये दुर्लभ तजना ये, और इनके तजे बिना भगवान नहीं मिला, चाहे कितनी बकवाद कर ले।
और पुण्यात्मा यहाँ आपको इसलिए बुलाया जाता है, वैसे तो परमात्मा अपने बच्चों के लिए सब सुविधाएं ही उपलब्ध कराता है, दयालु है वो मालिक, हमारा पिता है, लेकिन फिर भी आपको यहाँ जमीन पर बैठाना प्रणाम करने के लिए एक विशेष विधान है, जिससे हमारे अंदर का यो जो मैल है, अभिमान का जो सबसे बड़ा बाधक है भगवान के मार्ग में, ये खत्म हो जाएगा। और इसके हुए बिना भगवान निकट नहीं आ सकता। अब जरा सा भी मैल कहीं पर हो, तार के बीच में कनेक्शन ले रखा हो, तो लाइट नहीं आवेगी। लाइट नहीं आई तो फिर फायदा क्या वो सारे सांग के जोड़न का। तो पावर प्राप्त करने के लिए, भगवान की शक्ति को अपने पास लाने के लिए, तो हमने ये अहंकार रूपी ये मैल हटाना पड़ेगा। तो सबने कहा कि ऋषि जी जुल्म कर दिया आपने, तो बहुत गलती कर रखी है। एक आधा होया करे मुंह ठंड सा, वो कहने लगा भक्ति ना कर, गुरु ना बनावेगा ना गधा बनेगा अगले जन्म में। अब उसने जब यह बात सुनी, क्योंकि पुण्यकर्मी प्राणी तो होते ही हैं ये, लेकिन अज्ञान के कारण ये अपने अपने अटकल मारते रहते हैं। जब इनको ज्ञान होता है तो तुरंत त्याग देते हैं उन बकवादों को। एकदम उसके झटका लगा, उसको अपना पिछला एक पिछले जन्मों की काफी, वह कहते हैं ना, बैकग्राउंड देखी, पिछले जन्मों के अपने दुख उसके सामने घूमने लगे। उसको क्या हुआ कि जैसे उसको याद आया, उसकी दिव्य दृष्टि वो चालू होगी अंदर की, जितनी उसकी रेंज थी। अब क्या देखा सुखदेव ऋषि ने कि एक बार वो गधा बना हुआ है, गधे की योनि भोग रहा है। कुम्हार ने उसके ऊपर अच्छा बोरे में खूब नीचे से पक्की कच्ची ईंटें डालता है और ले जाता पजावे पर। पजावा होता है जहाँ पर ये कुम्हार लोग ईंटें पकाया करते थे। उसमें क्या होता है कि जैसे भट्ठा शुरू किया लगाना, उसमें जो भी ईंधन डाला जाता उसकी राख बन जाती है। अगले सीजन में उस राख के ऊपर ही वो दोबारा लगा देता है, क्योंकि उस राख को कहाँ डाल के आए और स्थान नहीं। नेक्स्ट सीजन में फिर उसके ऊपर ही लगा देता, वह राख नीचे बनते बनते एक बहुत बड़ा वो पहाड़ नुमा हो जाता है, फिर उसके ऊपर लगाना शुरू कर देता है। तो उसके ऊपर गधे से नीचे से कच्ची ईंटें ले जाता है ऐसे ऐसे, और वहाँ कच्ची ईंटें उतार देता है। वो उसके थैले से कमर पर लाद रखा होता है और वहाँ तुरंत पक्की ईंटें भर देता है और फिर मार कर लठ नीचे चलता कर देता है। यानी नीचे से भी लद्दा जा, ऊपर से भी लद्दा आवे। कहते हैं मैं अंधा हो गया, दो तीन वर्ष ऐसे कठिन काम भी लिया मेरे से। मेरे मालिक ने अंधा हो गया तो मुझे त्याग दिया, जंगल में छोड़ दिया। मैं चलता, एक पगडंडी सी पकड़ दी मैंने, उस पर चलता चलता जा रहा था। आगे कोई नाला था, एकदम नाले में अगले पैर टिके, वापस आने में असमर्थ रहा। आगे जाने में भलाई समझी, छलांग लगाई। वो ऐसा नाला था कि मैं फिट हो गया उसमें, आगे मुंह टिक गया, पीछे तो पीठ हट गई, पैर लटक गए। और उस रास्ते पर इक्का दुक्का कोई व्यक्ति आता था, जंगल में गांव से दूर था, तो जो व्यक्ति कोई इक्का दुक्का आवे, मुझे निकालने का प्रयत्न नहीं किया, मेरे ऊपर कमर पर पैर रखकर पार हो जा, पुली बना ली मेरी। हफ्ते दस दिन तक भुगत कर मेरा जीवन पूरा हुआ। अब वो ऋषि कहने लगे, फिर अब क्या देखना चाहता है तू? ये तो हालत जब है जब तूने आंखों देख ली, फिर तू नखरे कर रहा है। तो उसकी जो बुद्धि के सुक्रिव ढीले हो रहे थे वो टाइट हो गए एक मिनट में, और चल पड़ा वहां से। फिर आ गया अपने पिता व्यास जी के पास। जब सुखदेव ऋषि का जन्म हुआ, वो बारह वर्ष तक मां के गर्भ में रहे थे, और उसको मां के गर्भ में इस प्राणी को सब पता होता है कि बाहर जाते बिजली गिरेगी। एकदम क्या होता है मां के गर्भ में तो इन ब्रह्मा विष्णु महेश, इनमें एक एक गुण है। रज ब्रह्मा जी रजगुणी है, रजोगुण है इसके अंदर, और विष्णु जी सतोगुण है, और शंकर जी तमोगुण है। तो इनके गुणों का प्रभाव बाहर आते ही बच्चे पर एकदम असर कर जाता है। इनके बस की फिर एकदम अचेत हो जाता है, भूल जाता है, कुछ भी याद नहीं रहता, सुन्न हो जाता है। इसको नए सिरे से याद कराया जाता है, ये तेरा पिता है, ये तेरी माता है, ये चाचा, ये ताऊ है, ये सब फिर याद कराया जाता है। तो उसको पता था कि बाहर जाते बात बिगड़ जाएगी, उद्देश्य भूल जाता है प्राणी, इसलिए बारह वर्ष तक माँ के गर्भ से बाहर नहीं आया। ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों उपस्थित हुए कि भाई सुखदेव बाहर आ जा, ऐसे तो हमारा तने सारा कर्म बिगाड़ दिया। अब बारह बारह वर्ष तक माताएं बच्चे को गर्भ में रखेंगी, ये तो एक आदत सी पड़ जाएगी सबको, तो ये तो नौ महीने में दुखी हो जाती हैं, इतने दिन कैसे रखेंगे, तू बाहर आ भाई, ये हमारी परंपरा खराब मत करे। सुखदेव ने कंडीशन रख दी, एक शर्त रख दी कि बाहर जब आऊंगा तुम अपनी इस तेरे गुणमयी माया को रोक लो। ये कहने लगे भाई देखो हम इसको रोकने में इतने सक्षम नहीं है, हम रोक नहीं सकते, लेकिन सेकंड के भी कुछ अंश के लिए हम अपना कुछ कंट्रोल कर सकते हैं ना, ये प्रवाह हमसे नहीं रुकता। सुखदेव ऋषि ने कहा कि तुम एक बार रोक दो थोड़ी सी देर। तो कहते हैं सेकंड के भी कुछ अंश में ही वो रोक पाए थे, तभी वो माँ के गर्भ से बाहर आ गया। और उसको चेतना रही कि भक्ति ना करने से ये जीव व्यर्थ हो जाता, जीवन नष्ट हो जाता है। उसको ये आभास हो गया कि ये तो माँ के गर्भ में ये याद रहती है कि मनुष्य जीवन परमात्मा प्राप्ति के लिए प्राप्त होता है। अब उसने सारा कुछ कर लिया। माँ के गर्भ से बाहर आते ही अपनी और नाल को जो सुंडी से लटकी होती है, माँ की नाभि से कनेक्शन होता, जेर सी, उसने अपने कंधे पर डाल के और उठकर चल पड़ा। व्यास जी ने आवाज लगाई, अरे पुत्र, मेरे बेटा, मेरे बेटा कहाँ चले? अपने आत्मा पुत्र का मोह बहुत खतरनाक होता है, बहुत प्रबल होता है। पुत्र मोह में ऋषि जी बार बार पुकार रहे हैं, बेटा एक बार दर्शन तो दे दे, अरे एक बार शकल तो दिखा दे, बारह वर्ष बाट देखी तेरी, अरे बारह वर्ष तक इंतजार करी पुत्र की, दर्शन करूंगा। ये पीछे से बात कर रहा है चलता चलता कि ऋषि जी ना जाने कितनी बार तू मेरा बाप बन लिया, ना जाने कितनी बार मैं तेरा बाप बन लिया, ये तो बुरी बीमारी है, मुझे इसमें मत फंसा। और यहाँ कबीर साहब ने कहा, उसने क्या कहा ऋषि जी ने, सुखदेव ऋषि ने क्या कहा कि एक लेवा एक देवा दूतम और कोई किसी का पिता नहीं पुतम, ये तो ऋण संबंध जुड़ा एक ठाठा, अंत समय सब बारह बाटा। ये तो एक दूसरे का लेन देन उलझ रहा है, कोई किसी का बाप नहीं, कोई किसी का पुत्र नहीं। जिस जिसके जितने संस्कार वो अपने पूरे करके यहाँ से चले जाएंगे। फिर कोई गधा बनेगा, कोई कुत्ता बनेगा, कोई मनुष्य बन जाएगा। ये ये फिर परिवार ऐसा नहीं होगा। और इसका उद्देश्य भक्ति करने का है। और मैं तेरे दर्शन करूं नहीं पिताजी, मेरे में मोह जाग गया तो मैं फिर भक्ति से वंचित हो जाऊंगा। यूं कहकर आकाश में उड़ गया। जब तो वो चला गया, उसके बाद फिर आया जब युवा हो लिया, फिर वापस आया अपने पिताजी के पास कि बड़े विद्वान पुरुष हैं, उनसे सलाह लेता हूँ। व्यास जी ने कहा, आ गया पुत्र? क्या आ गया पिताजी? अच्छा बेटा, बड़ा कोई बात नहीं, अब आ गया, सुबह का भूला शाम को आ जाए तो कोई दिक्कत नहीं, आ जाओ मेरे पास रहो बेटा। तब उसने कहा, सुखदेव ऋषि ने कहा कि पिताजी मेरे सामने एक समस्या खड़ी हो गई, एक प्रॉब्लम भारी है। सारी कहानी बताई, मैं ऐसे ऐसे विष्णु जी के लोक में गया था, उन्होंने वहां रहने से मना कर दिया क्योंकि मैंने गुरु नहीं बना रखा। पुण्यात्माओं, जो परमात्मा के विधान से परिचित प्राणी होते हैं वो एक सुर में बोला करते हैं। तो व्यास ऋषि जी का भी माथा ठनका और कहने लगा, अरे बेटा तुमने अपना जीवन नाश किया, मैंने सोचा था चलो सब्र कर लिया था, संतोष कर लिया था मैंने, मेरा बेटा अपना कल्याण करवा लेगा, तूने तो नाश कर लिया अपने जीवन का। या क्या सोचा तूने गुरु नहीं बना रखा, अरे जाएगा कहाँ। तो फिर उसने अपनी वो दूसरी प्रॉब्लम बताई कि भगवान विष्णु ने कहा है कि राजा जनक को मैं गुरु बनाऊं, मैं तो बाल ब्रह्मचारी और वो गृहस्थी, मैं कैसे मैं तो शर्म आओ पिताजी, कैसे नमस्ते परम प्रणाम करूंगा, मुझे दंडवत करनी पड़ेगी। तब ऋषि ने, उसके पिता ने कहा, बेटा यदि भक्ति करना चाहता है और इन दुखों से बचना चाहता है तो ये क्रिया तो बेटा करनी पड़ेगी। यार जब भगवान ने कह दिया, जब परमात्मा का आदेश हो गया, फिर अगर मगर करे तो विद्वान का का तेरी ये दो दिन की बैटरी चार्ज है, फिर बिरान माटी होगी तेरी बेटा। तो विद्वान कहा का तो तुम जीवन नष्ट कर रहा है और मुझे भी कलंकित करेगा, जाकर नाम ले बेटा, जीवन नाश ना करे। तब वो गया राजा जनक के पास। अपने आत्मा राजा जनक के पास जब ऋषि जी पहुंचे, राजा जनक ने अपने सेवकों को, नौकरों से कहा, भाई आसन लगा दो, महर्षि जी आए हैं, आज हमारे भाग उदय हो गए, आसन लगा दो, बढ़िया बढ़िया कपड़े लगा दो, फूलों से सजा दो। उन्होंने एक मिनट में कहते ही कर दिए, आसन लगा दिया। तो कहा राजा जनक ने कि ऋषि जी विराजो, बैठो आसन पर। जमीन पर बैठ गया।
कहने लगा मैं आपको गुरु बनाने आया हूं, आसन पर नहीं बैठ सकता। अब राजा जनक का अब यकीन नहीं हुआ, जैसे नहीं ये बात, ये ऋषि तो सिर फिरे होते हैं, ये कोई किसी ने, नौकर ने कोई इसी को किसी ने कुछ कह तो नहीं दिया इसको, क्योंकि ये श्राप भी दे सकते हैं, ये तो विषैले सर्प भी होते हैं इनके पास, ये श्राप देने की भी एक पावर रखते हैं। राजा जनक चिंतित हो गया कि भगवान कोई गलती हो तो माफ करना ऋषि जी, हम तो गृहस्थी व्यक्ति हैं, किसी नौकर ने कुछ कह दिया हो आपको माफ कर देना, आप नीचे ना बैठो, मेरी बेइज्जती हो, मेरी जो है ना, मैं ये सहन नहीं कर सकता क्योंकि ऋषि एक नीचे बैठे, कोई गलती हो तो माफ करो। तो कहने लगा नहीं आज मैं ऊपर नहीं बैठ सकता क्योंकि मैं आपको गुरु बनाने आया हूँ। उसने सारी कहानी सुना दी, ऐसे ऐसे मैं विष्णु लोक में गया था और भगवान का आदेश है मैं आपको गुरु बनाने आया हूँ। तो पहली बार एक बार तो यकीन हुआ नहीं राजा जनक को, फिर भगवान विष्णु का उसने जो सातवां संपट ला दिया, फिर वो मान गए कहाँ अब ये नाम ले लिया है। लेकिन दीक्षा देने से पहले शिष्य की थोड़ी बहुत कुछ उसको सेट करना पड़ता है। जैसे अब दास आपको ज्ञान देता है, पूरा विधान बताता है, जो जो विद्वान जो समझदार भक्त आते हैं, प्रथम बार आते हैं, तो इस ज्ञान से प्रभावित होकर वो इस दास को एक संत मानकर नाम लेते हैं और फिर विश्वास दृढ़ता से उस पर लगते हैं तो लाभ मिलता है। नाम भी ले लें, विश्वास गुरु पर होता नहीं तो उसको लाभ नहीं हुआ करता। अध्यात्म मार्ग को बच्चों का खेल नहीं है। तो राजा जनक ने कहा जी सुबह नाम दूंगा स्नान करके, आप रात को रेस्ट करो। अब कहने का भाव ये है, राजा जनक ने एक अलग कक्ष में उसकी व्यवस्था कर दी ऋषि जी के रुकने की, और वहां पर एक नौकरानी, एक औरत की बहन की सेवा लगा दी, तो ऋषि की सेवा कर उसको सारा समझा दिया लड़की को कि ऐसे ऐसे इसकी परीक्षा करना। ऋषि जी बैठे थे अपने बेड पर, लड़की अंदर गई और उसी के बेड पर बैठ गई चरणों की तरफ। ऋषि जी ने पैर मोड़ दिए, वो और आगे नहीं तो ऋषि जी बैठ गए और उसके निकट जाना चाहा तो ऋषि जी बेड छोड़कर खड़े हो गए कोने में। कहने लगे माई बहन आप क्या कर रहे हो, साधु संतों के हाथ नहीं लगाते, बिस्तर पर नहीं बैठते, आप क्यों मर्यादा भंग कर रहे हो, आप जा सकते हो। वह लड़की आ गई। अब राजा जनक ने पूछा तो उसने सारी कहानी बता दी, जी एक नंबर के महात्मा है, तो मैं टच भी नहीं होने दिया मुझे और खड़े हो गए, ये ये शब्द बोले ऋषि तो ठीक है। अपने आत्मा और परमात्मा ये कहते हैं कि गोरख से ज्ञानी गणे और सुखदेव जति जहान और सीता से बहु भारिया संत दूर स्थान। ऐसे जति भी था, ऐसा दृढ़ विश्वासी भी था, संयमी भी था, लेकिन नाम बिना कति खाली खोखा था। अब गुरु बिना और सच्चे नाम यथार्थ भक्ति के बिना खाली खोखा है ये मनुष्य का जीवन, शरीर, वो वेल विदाउट वाटर है। तो सुबह राजा जनक ने क्या किया कि इसकी फड़क निकाल दूं। यूनो कहता राजा जनक गृहस्थी भाई और मैं बाल ब्रह्मचारी, मैंने स्त्री का मुख नहीं देखा। सुखदेव बोले ज्ञान विवेका, हमने कदे स्त्री का मुंह नहीं देखा। राजा जनक गृहस्थी भाई कैसे शीश निवाऊं जाई। तो राजा जनक ने बुला लिया कि ऋषि जी को बुला लाओ। ऋषि जी बैठ गए, नीचे बैठ के, नीचे आसन लगवा दिया जैसा भी उसका, नीचे बैठ गए जमीन पर, कोई दरी दूरी बिछवा दी। और साथ में ही थोड़ी सी दूरी पर नौकरों से कहा राजा जनक ने कि भाई गर्म पानी करो। वो समझा रखे थे कि अच्छा भट्ट बाल दो, इसमें पूरा चूल्हा लगा के ऊपर ऊपर रख दिया एक कढ़ाई, पानी गर्म करने की कढ़ाई रख दी और साथ में नहाने के लिए एक पाटड़ा बिछा लिया, जैसे पटड़ी होती है, पहले बड़े बड़े पाटड़े होते थे, पूरा तीन बाई दो का, तीन बाई तीन का, लकड़ी के पटड़े ही बनाए होते थे, उन पर बैठकर स्नान किया करते थे। राजा जनक ने वहाँ वो पाटड़ा उस उबलते हुए जल के उस कढ़ाई के साथ में लगवा लिया और उसकी दस हजार रानियां बताते हैं राजा जनक। उसमें से जो उनकी मुख्य रानी थी, पटरानी बोलते हैं, उससे कहा मुझे स्नान कराओ। अब वो स्नान करने के लिए बैठ गया। उसकी पत्नी उस उबलते हुए जल से उबाल रखा, जैसे गुलगुले उतारा करें, जलेबी उतारा करें, जब उबाला करें घी को, तो उस उबलते हुए पानी से लोटा भरे वह पटरानी राजा जनक के चोटी में डाला है, रात से मसले अनुसार। और वो सुखदेव ऋषि न्यू हुआ पाछे न जलेगा भी हो, वह लोटा गेरा और पाछे न सरके अग जल गया। तब राजा जनक ने कहा कि ए बाल ब्रह्मचारी, ए व्यास के बेटा, मैं गृहस्थी हूँ और मेरे स्नान करने के बाद जो पानी गटर में जा रहा है, ये नाली में जा रहा, तो इसमें उंगली दे दे बेटा, तब जानूंगा तू किसा बाल ब्रह्मचारी है। मैं बोला मैं ना दूं, आज जल जा मेरा तय। राजा बिहंस देई तब तारी और हमें स्नान करावे नारी। ए ब्रह्मचारी, तेरे तो नारी अच्छी या पत लड़की जो सच्चे नाम इस सही मंत्र के जाप से इसका शरीर ऐसा सॉलिड हो चुका है।
और आप भटक रहे हो, धक्के खा रहे हो। चरण पकड़ लियो बाल ब्रह्मचारी, एकदम कति नतमस्तक हो गया। तो पुण्यात्माओं, या फड़क निकले बिना गुरु बनाने का कोई यूज भी नहीं, लाभ नहीं हो जीव को। जब तक आपको गुरु जी पर विश्वास नहीं होता, इतना धारण नहीं करना चाहिए। फिर अग्रम अग्रम करते हो तो भक्ति खंड हो जाती है। तो उस दिन के बाद राजा जनक के प्रति उसकी पूरी श्रद्धा होगी। उसने सिर्फ ये चमत्कार देख कर गुरु पर विश्वास हो गया। विश्वास कर केवल इन चमत्कारों से नहीं, वो तो पुरानी कथाएं हैं, जैसा उनको लाभ हुआ, कितना लाभ हुआ। राजा जनक से उपदेश लेने के बाद सुखदेव ऋषि स्वर्ग में गया, बस विष्णु लोक में विराजमान है, और पुण्य खत्म होते फिर यहाँ धक्के खाओगा। तो इस ज्ञान को आधार बनाकर गुरु बनाना है और भक्ति करनी, अपना कल्याण करवाना। परमात्मा कबीर परमेश्वर जी, ये हम सभी आत्माओं के जनक हैं, ये पिता हैं हमारे, और हम अपनी गलती के कारण इस काल के जाल में फंस गए। अब यहाँ पर कोई प्राणी सुखी नहीं है, यहाँ तक कि स्वर्गलोक के देवताओं को भी चैन नहीं है। फिर हम यहाँ रह किस लिए रहे हैं, ये हमें भी मालूम नहीं था। हमने इस जन्म और मृत्यु को और संतानों उत्पत्ति और परवरिश को, इनके पालन लालन को, विवाह को, बस इसी काम को अंतिम मान रखा था कि हमारा इतना ही कर्तव्य है, ये पूरा होने के बाद हमारी भले ही मृत्यु हो जाए। अब परमात्मा ने आकर के ज्ञान दिया है, आगे गए ना बावड़े रहते भी सब जाही, बिन साहिब की बंदगी कहीं ठोड़ ठिकाना नहीं। पहले चले गए, उन्होंने तो आकर बताया नहीं उनकी क्या दशा हुई आगे, और रहते हैं जो शेष बचे हैं वो भी चले जाएंगे।
यानी मृत्यु और जन्म होते रहेंगे। बिन साहेब की बंदगी कहीं ठोड़ ठिकाना ना। परमात्मा की सतपुरुष की भक्ति के बिना इस जीव को कहीं स्थायी स्थान नहीं प्राप्त होता है। जैसे मनुष्य शरीर के अंदर प्राणी की मृत्यु होनी डेफिनेट है, यहाँ मृत्यु हुई पुण्य और पाप के आधार से आगे इसको स्थान मिलता है। पुण्यों के आधार से स्वर्ग प्राप्ति होती है। स्वर्ग का समय सीमित होता है, वो उसके पुण्यों पर आधारित होता है। जब स्वर्ग के अंदर उसके पुण्य की पूंजी समाप्त हो जाएगी, उसको कुछ समय पहले ही अलर्ट कर दिया जाता है कि अब तेरा जाने का समय आ चुका है। ये और समस्या है वह स्वर्ग के देवताओं की, स्वर्ग के वासियों की। वासियों को उनको पहले पता लग जाता अब तुम्हारी मृत्यु होगी। ये समझ लो उनको फांसी की डेट दे दी जाती है। तो फिर वो प्राणी उस स्वर्ग में रहकर भी नरक महसूस करता है। वहाँ मृत्यु के उपरांत जबरदस्ती जैसे यहाँ बाई फोर्स मार दिया जाता है, मृत्यु कर दी जाती है, कोई कारण बने, इसी प्रकार स्वर्ग में भी समय पूरा होते ही वहाँ से बाई फोर्स निकाल दिया जाएगा, बल बलपूर्वक, फिर नरक में डाला जाएगा। नरक का समय पूरा होते ही वहाँ से बलपूर्वक बाहर फेंक दिया जाएगा। तो पुण्यात्मा, यहाँ पृथ्वी लोक पर मृत्यु हुई, यहाँ से हुई चलो चलो, स्वर्ग में गए वहाँ होगी चलो चलो, और फिर नरक से भी फिर चलो, गधे की योनि पाई फिर मृत्यु हुई चलो, कुत्ता बनो कुत्ते की मृत्यु हुई चलो, सुअर बनो, तो ऐसे, और फिर समय आने पर फिर मनुष्य बनो। तो यहाँ परमात्मा बताते हैं, आगे गए ना बावड़े रहते भी सब जाही, बिन साहेब की भक्ति कहीं छोड़ ठिकाना नहीं। जैसे मोती ओस का ऐसी तेरी आब, गरीब दास करो बंदगी बहुर न ऐसा दाव। अब क्या बताते हैं, आपका मानव शरीर ऐसा है जैसे सुबह सुबह ओस गिरती है घास पर, कांटों पर, पत्तों पर, और सूर्य उदय होते ही एक घंटे के अंदर उसका नामो निशान नहीं होता। तो यहाँ बताते हैं परमात्मा, गरीबदास साहिब जी कहते हैं परमात्मा से प्राप्त ज्ञान को, जैसे मोती ओस का ऐसी तेरी आव, तेरी आयु ऐसी है, और गरीबदास कर बंदगी बहुरनी ऐसा दाव। अब दाव कैसा है? मनो शरीर एक दाव लगा हुआ है आपका, और इस दाव को चूक गए फिर बहुत लंबा कार्य प्रारंभ हो जाएगा। चौरासी लाख योनियों में भ्रम भटक कर कष्ट उठा करके फिर कभी मानव शरीर प्राप्त होगा तो यही क्रियाएं फिर हम करते रहेंगे। तो पुण्यात्माओं, परमेश्वर ने बताया है, सुखदेव ने चौरासी भुगती बना पजावे खरवो, तेरी क्या बुनियाद पुरानी तू पेंडा पंथ पकड़वो। सुखदेव जैसे ऋषि ने भी चौरासी यानी चौरासी लाख योनियों के कष्ट उठाए और बना पजावे खरवो, खर माने गधा, कुम्हार के पुजावे पर यानी उस किलन पर जहाँ ईंटें पकाई जाती हैं और जहाँ पर बर्तन पकाए जाते हैं उसको पुजावा बोलते हैं, पुजावा यहाँ की भाषा में। और खर माने गधा। ऐसे ऋषियों की भी ये दुर्गति यहाँ हो रही है। तो परमात्मा कहते हैं तेरी क्या बुनियाद प्राणी, तू पेंडा पंथ पकड़े वो। पेंडा माने वो मार्ग, कौन सा मार्ग? जिससे ये चौरासी लाख योनियों की ये भ्रमणा, ये कष्ट, जन्म और मृत्यु समाप्त हो जा। उस मार्ग को पकड़, उस ज्ञान को ग्रहण कर। उसके लिए श्रीमद् Bhagavad Gita अध्याय नंबर चार के श्लोक नंबर बत्तीस में कहा है कि अर्जुन, जो मैंने अभी आपको ज्ञान सुनाया अध्याय नंबर चार के श्लोक पच्चीस से लेकर तीस तक, जिसमें कहा गया है कि कोई तो देवताओं की पूजा करते हैं और कोई हवन यज्ञ ही करके संतुष्ट है और कोई योग अभ्यास करता है, कोई तीक्ष्ण अहिंसावादी व्रत रखता है, जैसे मुख पर पट्टी बांध कर नंगे पैरों घूमते हैं कि कोई जीव हिंसा ना हो जाए, और कोई स्वाध्याय करते हैं, जैसे कोई गीता जी का पाठ करता है तो कोई वेदों के कुछ श्लोकों का, मंत्रों का डेली स्वाध्याय करता है। तो इस प्रकार की जितनी भी क्रियाएं हैं, जो भी कर रहा है वो अपनी क्रियाओं को सत्य मानकर कर रहा है।
आइए अब हम उन श्रद्धालुओं के अनुभव जानते हैं जो जगत गुरु तत्वदर्शी Sant Rampal Ji Maharaj जी से दीक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ति मार्ग पर चल रहे हैं।
जी नमस्कार, क्या नाम है जी आपका?
नमस्कार सर जी। रीना कुमारी।
रीना जी, कहाँ से आए आप?
मैं मंडी डिस्ट्रिक्ट से हूँ सर।
जी क्या करते हैं आप?
मैं अध्यापक के पद पर कार्य करती हूँ।
Sant Rampal Ji Maharaj से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधना करते थे?
सर मैं जैसे हिंदू परंपरा के अनुसार देवी देवता जैसे शिव जी की पूजा करती थी और काली माता की पूजा करती थी और जैसे मंडे का सोमवार का व्रत करती थी और मंगलवार का भी व्रत करती थी और मतलब जैसे नवरात्रि में भी व्रत रखती थी, मैं नौ नौ दिन व्रत रखती थी और मतलब जैसे पूजा पाठ करती थी, मतलब ऐसे।
रीना जी, जैसे कि आपने बताया कि आप हिंदू धर्म की पारंपरिक पूजा कर रहे थे, तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे, जब आप हिंदू धर्म की पारंपरिक पूजा कर ही रहे थे तो फिर आप Sant Rampal Ji Maharaj जी की शरण में क्यों गए?
सर जैसे मैं और मेरे हस्बैंड, जैसे हमारी शादी को काफ़ी टाइम हो गया था, मतलब तीन चार साल हो गए थे, पर हम हमारी आपस में बनती तक नहीं थी, मतलब छोटी छोटी बातों में लड़ाई झगड़ा होता रहता था और ऊपर से जैसे मेरे हस्बैंड नशा वगैरह भी करते थे तो फिर उसकी वजह से भी हमारे आपस में काफ़ी झगड़ा होता था। तो कई बार तो ऐसा हो जाता था कि ये मेरे को ऐसा बोल देते थे कि तू मेरे से तलाक ले ले अगर तू मेरे से खुश नहीं है, मतलब इस तरह का, मतलब मैं भी इतनी परेशान हो जाती थी। कभी कभी तो ऐसा मन करता था कि जैसे भी मर ही जाऊँ, मतलब कुछ ऐसा कर जाऊँ कि क्या रखा है, मतलब हमारी तो आपस में बनती ही नहीं थी। तो फिर जैसे मैं, मेरे हस्बैंड ने नाम उपदेश पहले ले लिया था तो मैंने नहीं लिया था पहले। और पहले मेरे को गुरुजी के बारे में ऐसे ज़्यादा नेगेटिविटी थी, मतलब मैं सोचती थी कि ऐसे ही बोलते हैं, मतलब ये कि ऐसा है, मतलब मैं Sant Rampal Ji Maharaj जी के बारे में ऐसे गलत बोलती थी कि ऐसा कुछ नहीं होता है, ये ऐसे मतलब दिखावापन है सब कुछ। तो फिर एक दिन ऐसा क्या हुआ कि मेरे हस्बैंड ने बोला कि मैं सत्संग जा रहा हूँ। मैं तो मैंने भी बोला कि मैं भी देखना चाहती हूँ कि कैसा सत्संग होता है आपके गुरु जी का, तो मैं भी उनके पीछे पीछे चली गई। फिर जैसे मैं वहाँ पे सत्संग सुनने बैठी तो मेरे ऐसे अपने आप ही आंखों में आंसू आ गए सत्संग सुनते सुनते, और ऐसा मन किया कि मैंने भी आज नाम उपदेश ले लेना है।
रीना जी, हम आपसे जानना चाहेंगे आप Sant Rampal Ji Maharaj के बारे में क्या नेगेटिव सोच रखते थे और फिर जब आपने Sant Rampal Ji Maharaj जी के सत्संग सुने तो आपको किन बातों ने प्रभावित किया?
सर जैसे मैंने पहले तो Sant Rampal Ji Maharaj के बारे में जैसे नेगेटिविटी थी मेरे में, में मतलब उनके प्रति, तो मैं सोचती कि ऐसे पाखंडी होते हैं ये बाबा वगैरह लोग और पैसे पूसे लेते हैं और बस ऐसे पैसे कमाने का एक धंधा है इनका। पर जैसे ही मैं सत्संग में गई तो वहाँ पे जब मैंने गुरु जी का सत्संग सुना तो वहाँ पे मेरे को ऐसा लगा सत्संग सुन के जैसे वो आ, मतलब किताबों मतलब जैसे ज्ञान गंगा मतलब जैसे वेदों को पढ़कर सुना रहे थे, तो वहाँ पे मैंने देखा कि वो मतलब ऐसे शास्त्र अनुकूल भक्ति बता रहे थे। और सबसे पहले तो मैंने ये सबसे मतलब ये एक्सपीरियंस रहा कि जैसे उन्होंने बताया कि हम जन्म मरण से छुटकारा पा सकते हैं। मतलब जैसे हम पहले नॉर्मल भक्ति करते थे, जैसे शिव जी की पूजा करते हैं, तो उनसे हमारा मतलब गुरु जी बता रहे थे उस टाइम कि इनसे हमारा मोक्ष नहीं हो सकता, ये सिर्फ हमारी इच्छाएं पूरी कर सकते हैं, लेकिन अगर हमने जन्म मरण से छुटकारा पाना है तो हमें मतलब एक सच्चे परमात्मा की भक्ति करनी होगी, उससे हमारा मोक्ष प्राप्त हो सकता है। तो वो गुरु जी शास्त्र अनुकूल भक्ति बता रहे थे उस टाइम। तो मेरे को सबसे पहले ये लगा कि मैं जैसे हम पहले से जो भक्ति करते थे तो वो तो मतलब उससे हमारा मोक्ष प्राप्त नहीं हो सकता था, हमारा जन्म मरण से छुटकारा नहीं मिल सकता था हमें।
रीना जी, हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि जब आपने Sant Rampal Ji Maharaj से नाम दीक्षा ली तो फिर आपके जीवन में क्या बदलाव आए?
Sant Rampal Ji Maharaj जी के नाम दीक्षा लेने के बाद मेरे जीवन में सबसे बड़ा बदलाव ये हुआ कि जो हमारा आपसी झगड़ा था वो मतलब ख़त्म हो गया। जैसे मैं पहले सोचती कि मैं जैसे हमारी ज़िंदगी ऐसे नर्क की तरह थी और मैं ऐसे सोचती कि मरने के बारे में कि मर जाऊँ, मतलब हमारे आपस में बनती नहीं। तो गुरु जी के शरण में आने से मतलब हमारा आपसी झगड़ा ख़त्म हो गया। और सबसे बड़ा ये था जिस वजह से हमारा झगड़ा होता था वो सबसे बड़ा कारण था कि ये नशा करते थे। मैं उनको बोलती थी कि इस नशे को छोड़ दो, लेकिन ये बोलते कि, कि जब मैं इस नशे को कभी नहीं छोड़ूंगा जब तक मैं मरूंगा नहीं, और मैं मैं तुझे छोड़ सकता हूँ पर नशा नहीं छोड़ सकता। जब से Sant Rampal Ji Maharaj जी के शरण में आने से इन्होंने मतलब नशा छूट गया और आज तक मतलब ये नशे को हाथ तक भी नहीं लगाते हैं। Sant Rampal Ji Maharaj जी की शरण में आने से दूसरा सबसे बड़ा लाभ ये हुआ कि मैं मतलब जैसे मैंने जेबटी की थी और मैं टैट के लिए इतनी कोशिश करती थी, इतनी कोशिश करती थी, कितने मतलब बहुत सालों से, लेकिन मेरा टेट क्वालिफाई नहीं होता था, जैसे 80 मतलब जैसे 1-2 नंबर से रह जाता था, मतलब निकलता ही नहीं था। और मैं इतना रोती थी कि मेरा टेट पता नहीं कब क्वालिफाई होगा। और मैं मतलब एग्ज़ाम भी बहुत अच्छा होता था, पर फिर भी हर बार 1-2 नंबर से मैं रह जाती थी। पर लेकिन Sant Rampal Ji Maharaj की दया से मेरा टेट भी क्वालिफाई हो गया और कुछ टाइम के बाद Sant Rampal Ji Maharaj की दया से मेरी जॉब भी लग गई है अब। और तीसरा सबसे बड़ा लाभ ये हुआ कि मेरे जैसे मैंने मेरी बेटी है आ, मतलब 8 साल की हो गई मेरी बेटी, और जैसे इधर उधर के बोलते थे कि आप मतलब जैसे आ, बेटा देख लो, तो हम मतलब हम भी पंडित के पास गए, तो वहाँ पे पंडित को दिखाया बेटी के जैसे टीप वगैरह होती है, तो फिर उन्होंने बोला कि जैसे मतलब आपका तो बेटा ही नहीं होगा, इसके भाग्य में बेटा ही नहीं है। तो जब से संत राम महाराज जी की शरण में आए तो मतलब जैसे हमने सिर्फ Sant Rampal Ji Maharaj जी के जैसे हम जोत वगैरह जलाते हैं, तो वहाँ पे मैंने ऐसे प्रार्थना की, Sant Rampal Ji Maharaj आपको पता है कि आपके बच्चे को क्या चाहिए और क्या नहीं, मैंने सिर्फ इतना ही बोला था। और आज Sant Rampal Ji Maharaj की दया से हमारा एक बेटा भी हो गया है। और एक और सबसे बड़ा लाभ ये भी है कि हमारा पहले हम दूसरों के घर में रहते थे, हमारा अपना मकान नहीं था, हम सिर्फ सोचते ही रहते थे कि हमारा अपना घर हो, मतलब तो मतलब कभी भी वो काम नहीं हो पाता था। पर जब से हमने Sant Rampal Ji Maharaj की शरण में आए हैं तो Sant Rampal Ji Maharaj ने दया से हमारा एक घर भी बन गया है। आज हम वहाँ पे रहते हैं और हमारा मतलब जैसे जीवन इतना अच्छा बना दिया है Sant Rampal Ji Maharaj ने कि जैसे पहले वो नरक था, आज वो इतना अच्छा हो गया है। हर चीज़ परमात्मा ने दे दी है, मतलब किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं है। Sant Rampal Ji Maharaj जी के शरण में आने से सबसे बड़ा लाभ मेरे को ये हुआ कि मतलब जैसे मेरे को सबसे बड़ी मतलब 5-6 साल से बहुत बाधा थी और जैसे हमने कई मंदिरों में भी गए, वहाँ पे इलाज करवाया और फिर भी वो मतलब जैसे मेरे शरीर में हावी ही रहती थी। कुछ टाइम ठीक हो जाती थी, जैसे हम मंदिर में जाते थे और कुछ टाइम के बाद जैसे फिर से वो स्टार्ट हो जाती थी। पर जब से हम Sant Rampal Ji Maharaj जी के शरण में आए हैं और तब तब से वो भूत बाधा अपने आप ही ख़त्म हो गई है।
तो रीना जी, क्या Sant Rampal Ji Maharaj ने आपकी भूत प्रेत की बाधा को ठीक करने के लिए क्या आपको कोई जादू टोना या कोई क्रियाक्रम बताया जिसको करने के बाद आपकी भूत प्रेत की बाधा ठीक हो गई?
नहीं सर, Sant Rampal Ji Maharaj जी ने ऐसा कोई कुछ भी नहीं दिया है। वो सिर्फ मतलब नाम उपदेश देते हैं और उन मंत्रों का जाप करने से ही अपने आप वो भूत बाधा दूर हो जाती है।
और मैं तो ये कहना चाहती हूँ कि Sant Rampal Ji Maharaj जी इस धरती में एक साधारण व्यक्ति नहीं है, वो तो एक परमात्मा के अवतार हैं इस धरती में, जो लोगों का मतलब एक कल्याण कर रहे हैं और उनकी जो समस्या है उनको दूर कर रहे हैं। और आज Sant Rampal Ji Maharaj जी की दया से मेरा जीवन इतना सुखी हो गया है, मतलब मुझे किसी मतलब कोई दुख तकलीफ़ नहीं है, हर चीज़ परमात्मा ने अपने आप दे दी है।
रीना जी, जिस तरीके से आपने बताया कि आपके पति नशा करते थे और उस वजह से आपके घर में लगातार गृह क्लेश बना रहता था, तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आप जैसे बहुत सारी माताएं बहनें हैं जिनके पति नशा करते हैं या फिर उनके जीवन में इतनी सारी प्रॉब्लम है जिस कारण से वो आत्महत्या करने तक को मजबूर हो जाते हैं, तो फिर आप उन माताओं बहनों को क्या संदेश देना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगे?
मैं उन माता बहनों को ये संदेश देना चाहती हूँ कि आपके घर में अगर आपके हस्बैंड या कोई भी नशा करते हैं जिसकी वजह से आपके घर में गृह क्लेश बना हुआ है और उसकी वजह से आप दुखी हैं, तो आप भी Sant Rampal Ji Maharaj जी के शरण में आने से और उनसे नाम उपदेश लेने से आपके घर में गृह क्लेश भी ख़त्म हो जाएगा और आपके घर में जो भी नशा करते हैं वो भी अपने आप छूट जाएगा। और मतलब जैसे Sant Rampal Ji Maharaj जी के शरण में आने से आपकी जो भी आर्थिक स्थिति होगी या जो भी दुख दर्द होगा वो Sant Rampal Ji Maharaj के नाम नाम दीक्षा लेने से अपने आप ही ख़त्म हो जाएगा।
अगर कोई व्यक्ति Sant Rampal Ji Maharaj से नाम दीक्षा लेना चाहते हैं तो वो उनसे नाम दीक्षा कैसे प्राप्त कर सकते हैं?
Sant Rampal Ji Maharaj जी से नाम दीक्षा लेना बहुत ही आसान है। आ, आ, आजकल फ़ोन पे आप इंटरनेट में जैसे यूट्यूब में, फेसबुक में, इंस्टाग्राम में आप गुरु जी का वीडियो देख सकते हैं, उसमें डाउनलोड कर सकते हैं। और आ, कहीं भी आप मतलब वहाँ पे जैसे आप वीडियो देखते हैं गुरु जी की, तो Sant Rampal Ji Maharaj जी की, तो वहाँ पे नीचे का नंबर दिए होते हैं, उसमें आप कांटेक्ट कर सकते हैं और किसी भी ज़िले में आप नाम उपदेश ले सकते हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
सत साहब।
आप सुन रहे थे जगत गुरु तत्वदर्शी Sant Rampal Ji Maharaj जी के मंगल प्रवचन। अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.jagatgururampalji.org। Sant Rampal Ji Maharaj जी के शुभ आशीर्वाद से पूरे विश्व भर में 500 से भी ज्यादा नाम दीक्षा केंद्र हैं, जिन पर Sant Rampal Ji Maharaj जी द्वारा ऑनलाइन निशुल्क नाम दीक्षा दी जा रही है। अपने नजदीकी नाम दीक्षा केंद्र का पता करने के लिए संपर्क करें eight two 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 eight eight zero five four one.
गरीब धन जननी धन भूमि धन, धन नगरी धन देश, धन करणी धन कुल धन, जहां साधु प्रवेश। जगत गुरु तत्वदर्शी Sant Rampal Ji Maharaj के चौहत्तरवें अवतरण दिवस के अवसर पर दिनांक 6, 7, 8 सितंबर 2024 को नेपाल सहित भारत के सभी सतलोक आश्रमों में तीन दिवसीय महासमागम का आयोजन किया जा रहा है। इस पवित्र अवसर पर तीन दिवसीय अखंड पाठ, विशाल भंडारा, विशाल सत्संग समारोह जैसे कई भव्य कार्यक्रम भी होंगे, जिसमें आप सभी नगर व ग्राम निवासियों को इस विशाल अद्वितीय भंडारे में सादर आमंत्रित किया जाता है। आयोजन स्थल का पता है सतलोक आश्रम, धनाना धाम, सोनीपत, हरियाणा। इस कार्यक्रम का सीधा प्रसारण सुबह सवा नौ बजे से दोपहर सवा बारह बजे तक Sant Rampal Ji Maharaj यूट्यूब चैनल और spiritual leader Sant Rampal ji Maharaj Facebook page पर भी देख सकते हैं।